हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने channel supporting of Pharmacy में। दोस्तों आज हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं बी Pharmacy 7 Semester वालों का Industrial Pharmacy सेकंड का previous year question paper. Paper को पूरा सॉल्व करेंगे, वीडियो को पूरा देखना। अगर किसी को कुछ समझ में ना आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। एक बात और बताता हूँ, यूनिट 1 से लेकर के 5 तक पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा दिया हूँ। अब पेपर को सॉल्व दोबारा करने जा रहे हैं। एक बार पेपर को पहले भी सॉल्व कर चुका हूँ, एक बार फिर से सॉल्व करने जा रहा हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना। एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे बहुत ही आसान तरीके से। और एक काम आप लोगों को भी करना है, जैसे 2 नंबर के कुछ क्वेश्चन बहुत छोटे होते हैं तो उनको अगर आप लोग लाइव क्लास में देख रहे हैं तो वहां पर भी लिखना चाहते हैं तो लाइव क्लास में भी लिख के कुछ आंसर दे सकते हैं। अगर आप लोग यहाँ पर कुछ आंसर लिखेंगे तो आपको एग्जामिनेशन में याद आ जाएगा कि आपने कुछ इसका आंसर वहां पर लिखे थे, तुरंत आप लोग को याद आ जाएगा। इसलिए बीच में एक दो, एक दो क्वेश्चन आप लोग को होमवर्क भी देता हूँ, जिससे वहां पे याद आ जाए कि ये क्वेश्चन होमवर्क दिए थे और आप लोग वहां पे रिप्लाई दिए थे। तो एक आध क्वेश्चन आप लोग को शायद होमवर्क भी दे दूंगा, नहीं तो पेपर को बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व करने जा रहा हूँ। वीडियो को पूरा देखना, अगर कुछ समझ में ना आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए।
तो देखिए सबसे पहले हम लोग सॉल्व करेंगे सेक्शन ए के सभी क्वेश्चन के, जो कि हमारे दो दो नंबर के 10 क्वेश्चन होते हैं, टोटल 20 नंबर हमारे यहाँ पे मिलते हैं। ठीक, सभी क्वेश्चन को 2 नंबर के सॉल्व करेंगे। फिर हम लोग 10 नंबर के सेक्शन बी का 20 नंबर का टोटल होता है, 2 क्वेश्चन सॉल्व करना रहता है, सेक्शन बी का सॉल्व करेंगे। फिर लास्ट में हम लोग सेक्शन सी का सॉल्व करेंगे। तो पेपर का जो लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं अभी ले सकते हैं, क्योंकि इन सभी क्वेश्चन को मैं एक कॉपी में लिख दिया हूं और उसी के द्वारा सॉल्व करेंगे, क्योंकि पिछला वाला जो पेपर सॉल्व किया था उसमें थोड़ा सा लाइट आ जा रहा था, इसीलिए इन सभी क्वेश्चन को मैंने एक कॉपी में लिख दिया है, उसी के माध्यम से सॉल्व करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। तो चलिए दोस्तों जो क्वेश्चन आप लोग को दिखाए हैं वो सभी क्वेश्चन को एक कॉपी में लिख दिया हूं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो है mention two major application of platform technology. Platform technology के एप्लीकेशन क्या होते हैं और इनमें से दो एप्लीकेशन के बारे में मेजर मतलब थोड़ा बहुत इनके बारे में क्या करना है डिस्कस भी कर देना है। तो कौन-कौन से एप्लीकेशन होते हैं चलिए जान लेते हैं। तो इनमें एप्लीकेशन बहुत सारे आते हैं, लेकिन इनमें से केवल आप लोग को दो एप्लीकेशन को डिस्कस कर लेना है। जैसे नैनो टेक्नोलॉजी हो गया, माइक्रोस्फीयर टेक्नोलॉजी हो गया, लाइपोसोमल टेक्नोलॉजी हो गए, हार्ट मेल्ट एक्सक्यूशन हो गए, ठीक। तो बहुत सारे इसमें एप्लीकेशन है, लेकिन आप लोगों को केवल दो के बारे में डिस्कस कर देना है। जैसे नैनो टेक्नोलॉजी क्या होता है एंड माइक्रोस्फीयर टेक्नोलॉजी क्या होता है। जो लोग नहीं जानते हैं उनको दिखा दे रहा हूँ, इसको आप लोग लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोक करके इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल लिख सकते हैं कि क्या होता है। वैसे लेक्चर देखे होंगे तो आपको पता होगा। अब दूसरा क्वेश्चन है वो है बेसिक रोल। सुपैक गाइडलाइन का बेसिक रोल क्या होता है उसे लिखना है। तो क्या होता है बेसिक रोल, चलिए जानते हैं।
तो S U P S C guideline का बेसिक रोल क्या होता है? अच्छा, S U P S C का फुल फॉर्म पता है कि नहीं? शॉर्ट वर्ड में सीधा सीधा सिंपली बोलना रहता है तो सुपैक बोल देते हैं हम लोग, ठीक। तो S U P S C का फुल फॉर्म होता है scale up and post approval changes, ठीक, यही होता है। और हमने आप लोगों को लेक्चर में बताया था कि S U P S C का मतलब क्या होता है। जैसे मान लीजिए कोई भी प्रोडक्ट जैसे बन गया है, ठीक, अब बनने के बाद हमने उसमें कोई भी मोड-, मॉडिफिकेशन करते हैं, इसमें ये चेंज कर देते हैं, थोड़ा बहुत उसमें क्या कर देते हैं, चेंजेज कर देते हैं, तो उसमें जो चेंजेज करते हैं उसे हम लोग कहते हैं scale up and post approval changes, ठीक। तो इनके क्या होते हैं रोल, क्या होते हैं गाइडलाइन, आप लोग इसको लिख लीजिएगा, ठीक। क्या होते हैं level of changes, filling, testes, ठीक, ये सब चीज़ें होते हैं। जैसे लेवल ऑफ चेंजेज में क्या होता है, माइनर चेंज होता है, moderate change and major changes होते हैं। इसी तरीके से फिलिंग एंड टेस्टेस में होते हैं। तो ये दोनों क्वेश्चन का आंसर ये हो गया। कौन से दो क्वेश्चन का? सबसे पहले हम लोगों ने बात किया एप्लीकेशन ऑफ प्लेटफॉर्म टेक्नोलॉजी, फिर basic role of SUPAC guideline, ठीक, यस यूपीएससी गाइडलाइन। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं, बहुत ही छोटा क्वेश्चन आया हुआ है, name at least four agency responsible for success technology transfer in India. केवल चार एजेंसी के बारे में लिखना है, जो कि हमारा किस यूनिट का ये है क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन आपका यूनिट टू से पूछा गया है, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट ट्रांसफर, ठीक। तो देखिए यहाँ पे चार एजेंसी के बारे में पूछा गया है। अब एजेंसी के नेम आपको मैं शॉर्ट वर्ड में यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, जो लोग नहीं पा रहे हैं बस यहाँ पे देख लीजिए, और इनका फुल फॉर्म आप लोग को हमें इस लेक्चर के कमेंट बॉक्स में बताना है। कितने यहाँ पे दिए गए हैं, one two three four five. अब ये पाँच दिए गए हैं, लेकिन आपको चार लिखना है इस क्वेश्चन के आंसर में, और केवल और केवल आप लोग को आंसर में बताना है, कमेंट बॉक्स में बताना है ये चारों के फुल फॉर्म, ठीक। आंसर तो पता चल गया, ये चार पांच एजेंसी हैं, इसमें से केवल चार ही आप लोग को लिखना है। अब चारों का फुल फॉर्म क्या होता है वो आप लोग बताएंगे कमेंट बॉक्स में, देखते हैं कौन सबसे पहले बताता है, सबसे पहले बताएं या फिर बाद में बताएं, लेकिन जो लोग देख रहे हैं लेक्चर को उन्हें जरूर बताना है। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग बात करने जा रहे हैं अगले क्वेश्चन का, state two important function of regulatory affair department. Regulatory affair department का मेन फंक्शन या फिर कह सकते हैं मेन रोल क्या होता है। अब इनका मेन रोल क्या होता है, ये लोग क्या करते हैं, एजेंट जाते हैं इंडस्ट्रीज में, चेकिंग करते हैं कि वहाँ पर जो ड्रग बन रहे हैं, कैसा प्रोडक्ट इस्तेमाल कर रहे हैं, कौन सा रॉ मटेरियल इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई उसका बेनिफिट क्या है, उसका साइड इफेक्ट क्या है, सब कुछ चीज़ों को वो चेकिंग करते हैं, ठीक। तो क्या होता है, किस तरीके से लिखना है, चलिए देखते हैं। तो क्या होता है रोल रेगुलेटरी अफेयर डिपार्टमेंट का, उसके बारे में दो लाइन केवल आप लोग को लिख देना है, दो तीन लाइन छोटा छोटा जो आपको एकदम इजी लगे वही आप लोग को लिखना है, नहीं तो इसके बारे में लेक्चर में बताया हुआ है, लेक्चर अगर आप लोग देखेंगे तो अपने तरीके से भी बना करके लिख सकते हैं, ठीक। तो इनका रोल क्या होता है, बस रोल क्या होता है या फिर फंक्शन कहें क्या होता है, बस उसी के बारे में अपने तरीके से भी आप बना करके लिख सकते हैं, ठीक। I hope आपको समझ में आ गया होगा।
तो दोस्तों अब देखिए हम लोग अगले क्वेश्चन के बारे में बात करने जा रहे हैं। ये क्वेश्चन आपका वहीं से पूछा गया है जिसमें हम लोगों ने बात किया है चार एजेंसी के बारे में। अब चारों एजेंसी के नाम आपको बताना है और उसमें से एक एजेंसी के बारे में आपको थोड़ा सा डिटेल पढ़ लेना है, ठीक। इसमें पूछा गया है role of one major technology transfer agency in India. Technology transfer का एजेंसी जो इंडिया में ट्रांसफर हुआ है जो टेक्निक, तो चार से पाँच हुए हैं, ठीक। तो चार से पाँच दिए गए हैं, उनमें से एक के बारे में आपको डिटेल डिस्कस कर देना है, ठीक। यही क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान है, what do you mean by non clinical drug development. तो यहाँ पे सिंपली पूछा गया है नॉन क्लिनिकल ड्रग डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है। क्या पूछा गया है, नॉन क्लिनिकल ड्रग डेवलपमेंट। अब देखिए नॉन क्लिनिकल ड्रग डेवलपमेंट को प्री क्लिनिकल ड्रग डेवलपमेंट भी कहा जाता है। प्री का मतलब क्या होता है, पहले, मतलब ड्रग को डेवलप करने से पहले, ठीक, उसका टेस्टिंग किया जाता है। और टेस्टिंग कहाँ पे किया जाता है, टेस्टिंग किया जाता है एनिमल्स के अंदर। पहले नॉन क्लिनिकल या फिर इसको कहें प्री क्लिनिकल टेस्ट होता है ड्रग डेवलपमेंट का, ठीक। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, क्लिनिकल टेस्ट करते हैं। जब यहाँ पे रिजल्ट सही दिखा तब हम लोग क्लिनिकल टेस्ट करते हैं। और क्लिनिकल टेस्ट हम लोग किसमें करते हैं, ह्यूमंस के अंदर, ठीक। तो यही सिंपल इसका मतलब होता है नॉन क्लिनिकल ड्रग डेवलपमेंट। अब क्या लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, चलिए जान लेते हैं। बस आप लोग को सिंपली लिखना है नॉन क्लिनिकल ड्रग डेवलपमेंट, या फिर इसको कह सकते हैं pre clinical drug development is a risk base. ये क्या होता है, रिस्क बेस्ड होते हैं, processing involving evaluation of safety and efficacy of drug in the animal drug that that to extrapolate probable humans outcome and the preclinical pharmacological and toxicological drug response in the comparison to dose schedules and route of the administration allow the initiating and continue research in the human. ठीक, तो सिंपली आप लोग अगर समझना चाहते हैं तो ये जान लीजिए, नॉन क्लिनिकल ड्रग डेवलपमेंट, जैसे कोई भी ड्रग डेवलप कर रहे हैं तो उसका सबसे पहले हम लोग टेस्टिंग करते हैं, प्री क्लिनिकल टेस्ट होता है। प्री क्लिनिकल मतलब एनिमल के अंदर ये टेस्टिंग किया जाता है, फिर उसके बाद रिजल्ट सही निकला तब हम लोग इसका क्लिनिकल टेस्ट करते हैं ह्यूमन के अंदर। फिर हम लोग ड्रग का क्या करते हैं, मार्केट में सप्लाई करते हैं। पहले उसका पूरी की पूरी जाँच होता है, उसके लिए भी एप्लीकेशन भरा जाता है, तब जा कर के हमारा अप्रूवल मिलता है, तब जा कर के हमारा ड्रग मार्केट में आता है। उसको अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे, वो भी क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक, लेकिन ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए ये क्वेश्चन आया हुआ है जिसको मैं एकदम अच्छे तरीके से आपको दो से तीन बार लेक्चर में बताया हुआ हूँ कि what do you mean by six sigma concept. Six sigma concept आपका यूनिट फोर का ये टॉपिक है। यूनिट फोर आपका है क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम, और क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम ये टॉपिक है। हमने यूनिट फोर आपका केवल 20 मिनट में टोटल कंप्लीट कर दिया है और 20 मिनट में ये आपको दो से तीन बार एकदम अच्छे से समझाया हूँ। अगर एक बार आप लोग देख लेंगे तो आपको हमेशा के लिए जुबान पे रटा जाएगा। बस आपको दिखा दे रहा हूँ कि इसका मतलब क्या है, चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं। सिक्स सिग्मा कॉन्सेप्ट के बारे में आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया था और इसको बहुत से आसान तरीके से, आसान वर्ड में अच्छे से समझाया था कि इसमें सिक्स लेवल होते हैं। जैसे मान लीजिए कोई प्रोडक्ट हम लोग बना रहे हैं, ठीक, बना रहे हैं तो सबसे पहले बार टेस्टिंग हुआ तो हमारा तीस कितना हुआ, तीस दशमलव एट फाइव परसेंट हमारा सही है और इसमें जो खराबियां हैं इतने ज़्यादा हैं। फिर दोबारा हुआ तो हमारा इतना परसेंट सही हुआ और इतना मिलियन डिफेक्ट हुआ। फिर दोबारा से हुआ, तीसरी बार हुआ तो हमारा 93.32% सही हुआ। फिर फोर्थ बार किया गया तो 99.9 सॉरी 99.38% सही हुआ, ठीक। और डिफेक्ट इसमें देखिए, डिफेक्ट घटता जाएगा और प्रोडक्ट की क्वालिटी धीरे धीरे हमारी बढ़ती जाएगी, ठीक। और लास्ट में सिक्स लेवल पे हमारा कितना हो जाएगा, 99.99966%, ठीक। लगभग में एकदम अच्छा प्रोडक्ट हमारा यहाँ पे हो जाता है, ठीक, सिक्स सिग्मा कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके, ठीक। तो इसके हम लोग इसके बारे में लेक्चर में बहुत ही आसान तरीके से समझाए हैं, थोड़ा सा जा करके देख लेंगे, आपको ये पूरा तैयार हो जाएगा। ये दो नंबर में आया है इस बार, लेकिन सात से दस नंबर में पूरा डिटेल भी पूछ सकता है, तो तैयार कर लेना, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। उसी तरीके से आप लोग को उसी ही यूनिट में इस क्वेश्चन को भी समझाए थे, ISO 1400 series of quality system standard. इसमें हमने क्या देखा था, इसमें हम लोगों ने इन सीरीज के बारे में बात किया था। यही आप लोग को क्या करना है, लिख देना है, ठीक। I hope आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो को रोक करके जो लोग लिखना चाहते हैं इसे लिख सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है state responsibility of CDSCO. CDSCO की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होती है, सीडीएससीओ का फुल फॉर्म क्या होता है, सबसे पहले ये जानिए, central drug standard control organisation, ठीक। इनका फुल फॉर्म यही होता है। आप लोग लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है उसको बता रहा हूं। अगर आप लोग वो पढ़ेंगे क्या, regulation of drug approval in India, उसमें आपको टोटल समझ में आ जाएगा। उसको समझाऊंगा, सेक्शन बी में क्वेश्चन आया हुआ है, अभी समझाता हूं, आप लोग समझ जाएंगे पूरा डिटेल इसके बारे में। तो इनका पूछा गया है रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या क्या होते हैं, तो ये क्या ये क्या कंट्रोल करते हैं, ये कंट्रोल करते हैं licensing of drug manufacturing and sales establishment. जैसे कि हम लोगों को कोई ड्रग बना दिए हैं, अब मार्केट में लाना है तो उसके लिए अप्रूवल यही करते हैं, पूरा जांच पड़ताल सब कुछ होता है, इन्हीं के द्वारा हमें अप्रूवल मिलता है। अभी आगे बताऊंगा। It control the licensing of drug testing laboratories, ये रेगुलेट करते हैं approval of drug formulation of for manufacture, ठीक। देखिए यहाँ पे लिखा गया है। एंड ये मॉनिटर करते हैं क्वालिटी ऑफ ड्रग, ड्रग की क्वालिटी को मॉनिटर करते हैं। And cosmetics manufactured and marketed by the state unit, और ये इन्वेस्टिगेट करते हैं and makes trial infringement of legal provision and law, ठीक। तो ये इनके कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका अभी तैयार हो जाएगा, अभी जब आप लोग को regulation of drug approval in India बताऊंगा।
नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है significance of C O P P ठीक सी ओ पी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? सर्टिफिकेट ऑफ फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट ठीक तो क्या होते हैं सिग्निफिकेंस, क्या होते हैं इनके स्कोप, क्या होते हैं इनके एम क्या होते हैं, ये तीन चीज़ आपको तैयार करना है क्योंकि इंपॉर्टेंट है। तो इसको दिखा दे रहा हूँ, आप लोग थोड़ा सा वीडियो को रोक करके, इसको रोक करके एक बार जरूर पढ़ लेना। और इनके यहाँ पे ये जो है ये एम होते हैं कि इनका मेन एम क्या होता है और इनके स्कोप क्या होते हैं, ये तीन चीज़ आप लोग थोड़ा सा पढ़ लेना क्योंकि इंपॉर्टेंट है, सात नंबर में ये क्वेश्चन बन सकता है। ठीक, उसके बाद देखिए सेक्शन बी में आपका ये क्वेश्चन आ गया है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डब्ल्यू एच ओ गाइडलाइन के द्वारा टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल इनके कौन-कौन से हैं, क्या-क्या हैं, इनके बारे में टोटल डिस्कस करना है। तो क्या-क्या है चलिए थोड़ा-थोड़ा करके देख लेते हैं। और आप लोग को ये बात तो पता ही होगा कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का मतलब क्या होता है। टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र में दो लोग होते हैं, एक हमारे होते हैं सेंडर और एक होते हैं यहाँ पर रिसीवर। ठीक, इन्हीं लोग के द्वारा हमारा टेक्निक ट्रांसफ़र होता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई प्रोडक्ट बना हुआ है, ये प्रोडक्ट का बहुत अच्छा बेनिफिट मिल रहा है, बहुत अच्छा अपना रिस्पांस दे रहा है, तो क्या करेगा सेंडर रिसीवर को ये बताएगा कि ये बहुत अच्छा ड्रग का रिस्पांस है और ये आप भी बना करके कर सकते हैं, इसका रिस्पांस बहुत अच्छा है। ठीक, नए टेक्निक को डेवलप करके भी इस तरीके से ट्रांसफ़र किया जाता है। तो सेंडर से रिसीवर तक इसको ट्रांसफ़र किया जाता है, इनको पहले समझाया जाता है। ठीक, समझाने के बाद किसी को हंड्रेड परसेंट तक पूरा का पूरा बात याद नहीं रहता है, तो जो जो चीज़ टेस्टिंग करके सब चीज़ें को एक डॉक्यूमेंट के फॉर्म में लिखा रहता है और वो डॉक्यूमेंट भी इनको दिया जाता है, जिससे जो बात इनको थोड़ा बहुत भूल गए हो वो डॉक्यूमेंट खोल करके देख लें और फिर से पूरी की पूरी चीज़ को ये टेस्टिंग करके उसी तरीके से ये उसी टेक्निक का इस्तेमाल करके सेम टू सेम ड्रग बनाएं। ठीक, वही हमारा प्रोसेस होता है टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र। ठीक, मतलब सिंपली समझ लीजिए टेक्निक को ट्रांसफ़र करना वो हमारा होता है टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र। तो इनमें कौन-कौन से प्रोटोकॉल हैं, इनमें बहुत सारे टर्मिनोलॉजिकल डिफिनीशंस हैं, उनको जानना जरूरी है। तो क्या-क्या लिखेंगे, इसको वीडियो को रोक करके लिखना चाहते हैं इसको लिख सकते हैं। इसके बारे में टोटल आप लोग को यूनिट टू के लेक्चर में बहुत ही आसान तरीके से समझाए थे। जैसे कि हमारा सबसे पहले बात की थी, इसमें हमारा एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया होता है। इसका मतलब क्या होता है, स्वीकार करने की क्या शर्त होती है, उसे हम लोग एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया कहते हैं। एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट क्या होता है, जैसे हमारा जो ड्रग होता है जो अपना एक्शन रिस्पॉन्स दिखाता है वो हमारा एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट होता है। और हमारा वो क्या होता है, एक्सिपिएंट क्या होता है, वो बल्क बढ़ाने का काम करता है, उसके लिए मिलाया जाता है, जो कि कोई एक्शन नहीं शो करता है वो। ठीक, वही सब चीज़ों के बारे में लिखना है, बस थोड़ा-थोड़ा करके आपको दिखा दे रहा हूँ। बस एक बार वीडियो को रोक करके पढ़ लेना, समझ में आ जाएगा। नहीं समझ में आएगा तो इसका छोटा-छोटा सा आप लोग को लेक्चर बनाया हूँ, चार से पाँच वीडियो में आपका यूनिट वन से लेकर के फाइव तक कंप्लीट हो गया है ये सब्जेक्ट। तो एक बार यूनिट टू का लेक्चर आप लोग देख लेना, आपको टोटल समझ में आ जाएगा किस तरीके से आपको इसके बारे में डिटेल लिखना है। एक बार पढ़ लेंगे लेक्चर तो आपको टोटल समझ में आ जाएगा।
बस इन्हें आप लोग को क्या करना है, वीडियो को रोक करके एक बार पढ़ लेना है। इसको पढ़िए या फिर ना पढ़िए। पूछा गया है आप लोग को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर क्या होता है और उनके प्रोटोकॉल क्या होते हैं। ये तो थोड़ा बहुत कभी-कभी दो नंबर में क्वेश्चन बन जाते हैं, लेकिन मेन प्रोटोकॉल क्या होते हैं वो आपको लिखना है। तो वो जो पहले दिखाया है उसको पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं, नहीं तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का प्रोटोकॉल क्या होता है इसे आप लोग अच्छे से तैयार कर लेना। इसमें हमें लिखना रहता है सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं इनके, उसके बाद इनके स्कोप क्या होते हैं, मटेरियल मेथड इक्विपमेंट क्या क्या इनके होते हैं, वो सब चीज़ों को लिखना है इसमें। टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल मतलब हम लोग टेक्निक को ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो इनके मेन ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं, इनके स्कोप क्या क्या होते हैं, इनमें हमने कौन से मटेरियल यूज किया है, कौन से मेथड का इस्तेमाल किया है, कौन कौन से इक्विपमेंट का इस्तेमाल किया है, वो सब चीज़ हम लोग रिसीवर को बताते हैं। एक्सपेरिमेंटल डिजाइन कैसे करना है, data and data report form किस तरीके से बनाना है, data analysis and acceptance criteria क्या क्या होते हैं, डेविएशन एंड इन्वेस्टिगेशन। बस ये सात पॉइंट आपको टेक्नोलॉजी ट्रांसफर प्रोटोकॉल में तैयार कर लेना है, आपका दस नंबर टोटल बन जाएगा। ठीक, चलिए अब हम लोग बात करने जा रहे हैं जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आप लोग थोड़ा सा पढ़ लेना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, इस बार शायद नहीं आ सकता है, लेकिन आप लोग पढ़ लेना, लेक्चर देख लेंगे, आपको इसके बारे में पता चल जाएगा। फूड ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, सबमिशन के बारे में पढ़ना है। ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सात से दस नंबर में हमेशा बन जाता है, तो इसको चलिए देख लेते हैं। ब्रीफ आइडिया के बारे में बात करना है, regulatory requirement and approval procedure of new drug. कोई भी नया ड्रग है, अब उसको अप्रूवल हमें लेना है तो किस तरीके से लेना है, उसका पूरा का पूरा ब्रीफ आइडिया यहाँ पे डिस्कस करना है। तो चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं। हम लोग इंडिया के बारे में बात करेंगे, किस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, अप्रूवल लेंगे। अगर सिंपल तरीके से बात किया जाए कि ड्रग का अप्रूवल करने के लिए, जैसे ड्रग को अप्रूवल लेना है, हमें मार्केट में भेजना है, तो सिंपली सिंपली मोटी मोटा बात क्या होता है कि किस तरीके से हमें करना है। अगर सिंपली बताया जाए तो ड्रग का डिस्कवरी किया जाता है, फिर ड्रग को डेवलप और मैन्युफैक्चर किया जाता है, फिर हम लोग प्री क्लिनिकल ट्रायल करते हैं, फिर हम लोग क्लिनिकल ट्रायल ह्यूमन में करते हैं, फिर मार्केट में भेजने के लिए एप्लीकेशन लिखते हैं, अप्रूवल लेते हैं, अप्रूवल मिल जाता है तो मार्केट में सप्लाई कर देते हैं। लेकिन दस नंबर में पूछा गया है तो आपको सिंपली चार्ट नहीं बनाना है, इसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है। उसके बाद हमें ये बात भी जानना है कि अगर हम लोग इंडिया में हैं, उसके बाद हमें अप्रूवल लेना है तो किस तरीके से हम अप्रूवल ले सकते हैं ड्रग का। तो देखिए सबसे पहले एप्लीकेशन लिखा जाता है IND application fill, investigation new drug के द्वारा हम लोग एप्लीकेशन फिल करते हैं सीडीएससी के हेडक्वार्टर को। सीडीएससीओ का मतलब क्या होता है, central drug standard control organisation. उसके बाद जो हम लोग नए ड्रग बनाए हैं उसका क्या होता है, एग्जामिनेशन होता है न्यू ड्रग डिवीजन के द्वारा। फिर उसके बाद डिटेल रिव्यू होता है इन्वेस्टिगेशन न्यू ड्रग की कमेटी के द्वारा। क्या होता है, पूरा का पूरा डिटेल रिव्यू होता है। क्या होता है, इन्वेस्टिगेशन न्यू ड्रग कमेटी के द्वारा पूरा का पूरा जो नया ड्रग बना रहे हैं उसका डिटेल रिव्यू होता है। फिर डीसीजीआई के रिकमेंडेशन, रिकमेंडेशन का मतलब क्या होता है, सलाह, इनके सलाह के द्वारा। डीसीजीआई का मतलब क्या होता है, डीसीजीआई का फुल फॉर्म होता है drug controller general of India. इनके रिकमेंडेशन के द्वारा क्या होता है, इन्वेस्टिगेशन न्यू ड्रग का जो एप्लीकेशन हम लोग सीडीएससीओ को हेडक्वार्टर को यहाँ पे फिल किए हैं, देख लीजिए सीडीएससीओ के हेडक्वार्टर को हम लोग एप्लीकेशन फिल किए हैं ना, अब इनके रिकमेंडेशन के द्वारा ये हमारा इन्वेस्टिगेशन न्यू ड्रग का एप्लीकेशन अब जा करके हमारा यहाँ पर क्या होगा, अप्रूव होगा। और यहाँ पर हमारा एक एप्लीकेशन चलता है, एप्लीकेशन टू इथिकल कमेटी, फिर इथिकल रिपोर्ट कमेटी के द्वारा होता है। अगर ये हमारा पॉजिटिव होता है तब जा करके, और इतना हमारा जो प्रोसेस चलता है यहाँ तक हमारा बारह सप्ताह तक चलता है। अब इतना हमारा जब पॉजिटिव आ जाता है तब जा करके स्टार्ट होता है क्लिनिकल ट्रायल, ठीक। और क्लिनिकल ट्रायल का रिजल्ट सही रहा तब हमारा क्या होता है, application for new drug registration to CDSCO, तब जाकर के एप्लीकेशन फिल किया जाता है। फिर से देखिए central drug standard control organisation को अब नए ड्रग का रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या किया जा रहा है, फिर से इन्हीं को एक बार यहाँ पे एप्लीकेशन लिखा गया, अब फिर एक बार रजिस्ट्रेशन के लिए इन्हों को एप्लीकेशन लिखा जा रहा है, ठीक। अगर ये हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, क्या होता है, पूरा का पूरा डिटेल अब DCGI drug controller general of India पूरा का पूरा फिर से डिटेल रिव्यू करेंगे। अगर ये हमारा सही से कंप्लीट नहीं होता है तो लाइसेंस हमारा क्या हो जाता है, ग्रांट हो जाता है, मतलब फेल हो जाता है, ठीक। अगर ये हमारा पूरा का पूरा कंप्लीट प्रोसेस सही रहता है तो लाइसेंस हमारा जनरेट हो जाता है, लाइसेंस हमारा बन जाता है। दोस्तों यही प्रोसेस है drug approval process in India. तो चलिए दोस्तों अब हम लोग सेक्शन सी के बारे में बात करने जा रहे हैं। सेक्शन सी का हमारा सबसे पहला और आसान क्वेश्चन है, क्या है, pilot plant scale up technique का पर्सनल रिक्वायरमेंट। ये तो पहले यूनिट का है, आप लोग देख लेना, नहीं मिल रहा है इसका आंसर तो आप लोग हमारे लेक्चर में या फिर हमारे नोट्स में जाकर के पढ़ लेना, आपको मिल जाएगा। नोट्स तो पता ही होगा आप लोग को, सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy के टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक। अगला क्वेश्चन आया हुआ है, technology transfer from research development production करने का क्या क्या इसमें स्टेप होते हैं। तो सिंपली इसमें चार स्टेप होते हैं, चार स्टेप होते हैं, कौन-कौन से होते हैं चलिए जान लेते हैं। देखिए आप लोग को लेक्चर में बताया था तो यहीं पे लिख दिया था कि ये पेपर में आया हुआ है। इसमें चार प्रोसेस होते हैं। सबसे पहला हमारा होता है मास्टर फार्मूला कार्ड, दूसरा होता है मास्टर पैकेजिंग कार्ड, तीसरा होता है मास्टर फार्मूला और चौथा हमारा होता है specification and standard test procedure. ठीक, तो ये चारों अच्छे से आप लोग तैयार कर लेना, ठीक। चारों के बारे में एक जगह पे कहीं पे लिख लेना और लेक्चर देखे होंगे आप लोग तो चारों को चारों डिटेल आपको समझाए थे, ठीक। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन आया हुआ है, स्टेट एंड एक्सप्लेन करना है legal issue during technology development and transfer. Legally के द्वारा इशू करना है, जैसे मान लीजिए कोई भी नया टेक्निक हम लोगों ने, मान लीजिए हमने कोई नया ड्रग बनाया, ठीक, तो नया ड्रग बनाया तो इसमें नए नए टेक्निक का इस्तेमाल किए होंगे, नए टेक्निक का इस्तेमाल करके इस नए ड्रग को बनाए, फिर इसको लीगल तरीके से हम लोग इसको ट्रांसफर करते हैं, इन्हीं के बारे में टोटल आपको इसमें डिस्कस करना है, ठीक। लेक्चर देखे होंगे तो कर लेंगे। अभी देखिए हम लोगों ने बात किया है क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं रेगुलेटरी अफेयर के, ठीक, वो सब चीज़ें यहाँ पे लिखना है। अब देखिए यहाँ पे पूछा गया है क्लिनिकल रिसर्च क्या होता है। क्लिनिकल रिसर्च का मतलब होता है, मैंने आप लोग को क्या बताया है, नॉन क्लिनिकल रिसर्च जो होता है, कोई ड्रग बनाए तो उसका हम लोग ट्रायल करते हैं एनिमल में, जो कि हमारा क्या होता है, नॉन क्लिनिकल, ठीक। और क्लिनिकल रिसर्च मतलब हम लोग करते हैं ह्यूमन के अंदर इसका टेस्ट करके उसमें जांच पड़ताल करते हैं, उसमें देखते हैं रिजल्ट कैसा मिलता है, वो हमारा आता है क्लिनिकल रिसर्च। इसमें भी हम लोगों ने डिटेल बात किया था। क्वालिटी बाय डिजाइन क्या होता है ये तो आप लोग कर ही लेंगे, यूनिट फोर में पढ़े हुए हैं कि कोई भी प्रोडक्ट बना रहे हैं उसको किस तरीके से हम लोग को डिजाइन करना है, क्या-क्या चीज़ करना है उसमें, वो सब चीज़ के बारे में हम लोग को यहाँ पे बात करना है, उसको आप लोग को लिख लेना है। उसके बाद central drug standard control organisation C D S C O जो हम लोग पढ़े हैं उसके बारे में यहाँ बात करना है कि उनका काम क्या होता है। तो क्या करते हैं वो, वो ड्रग का अप्रूवल करते हैं। बहुत सारी चीज़ें आप लोग को बताए हैं, वो आप लोग इसको यहाँ पे लिख देना है, ठीक। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि इस पेपर को किस तरीके से सॉल्व करना है। बस वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.